Hello everyone, welcome back to my channel DIVINITY TAROT 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपके लाइफ में कौन आने वाले हैं जो आपकी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल दे। Who is going to give you firm commitment. ठीक है, तो यहाँ पे जो है ना सिलेक्शन क्राइटेरिया दो तरफ से है, आधा तो आप एक पिक्चर कर सकते हो या pick your date of birth कर सकते हो। सो, ये है picture for group number one and ये पिक्चर है ग्रुप नंबर टू। ठीक है, आप वीडियो को पॉज कर सकते हो, फिर सिलेक्ट कर सकते हो या डायरेक्टली आप अपना डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से कर सकते हो। So this is a gender neutral reading, male female सभी के लिए है and definitely this is a timeless prediction. कभी भी इसको देख सकते हो एंड एंजॉय कर सकते हो। So this is a general prediction. हो सकता है कि बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपके साथ रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज़ लेना, बाकी को जाने देना। सो, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ है one four five eight eleven twelve fourteen sixteen seventeen eighteen twenty two twenty third twenty fifth twenty six twenty eight and thirty first, तो आप आते हो group number one, that is group number A पे। या अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है two three six seven nine ten thirteen fifteen nineteen twenty twenty first twenty four twenty seven twenty nine and thirty तो आप आते हो ग्रुप नंबर बी पे। ओके, सो आप एक ग्रुप सेलेक्ट कर लो, टाइम स्टैम्प दिया हुआ रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे। You can also subscribe, like, share my channel if you like the video. Okay, comment section पे ज़रूर लिखिए कि आपको कैसा लगा। You can also subscribe my second channel if you feel. Okay, so let's get started with the reading for group number one. So for group number one, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है one four five eight eleven twelve fourteen sixteen seventeen eighteen twenty two twenty third twenty fifth twenty six twenty eight and thirty first, या अगर आपने ये पिक्चर सेलेक्ट किया है तो ऑफकोर्स ये रीडिंग आपके लिए होगा। तो देख लेते हैं कि गाइस आपके लिए कौन आने वाले हैं जो आपको फुल टर्म कमिटमेंट देंगे एंड आपकी लाइफ को काफ़ी हद तक बदल देंगे। सो लेट्स सी, यहाँ से हम थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं, उसके बाद हम टैरो को देखेंगे। Okay, so for one four five eight eleven twelve fourteen sixteen seventeen eighteen twenty two twenty third twenty fifth twenty six twenty eight and thirty first, उनके लिए कौन आने वाले हैं कमिटमेंट को लेके एंड उनकी लाइफ पूरी बदल देने वाले हैं। So let's see. So first we have the flourish, next हमारे पास है इंस्पिरेशन, थर्ड हमारे पास है star gazing okay all right bottom of the deck हमारे पास है लाइफ एनर्जी। ये पर्सन है ना टॉरस को कैप्रिकॉन हो सकता है या कोई भी कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो हो सकता है। यहाँ पे ये आप या आपके पर्सन हो सकते हैं या हो सकता है ये पर्सन जो है ना दूसरा साइंस भी हो सकता है। टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन तो है ही, दूसरे साथ साथ कोई भी ये साइंस में हो सकता है, वो तो हम टैरो से देख लेंगे। ऑल राइट now ये पर्सन ठीक है, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि आई आपके लाइफ में आएँगे तो आपके लाइफ काफ़ी हद तक ट्रिमेंडसली चेंज होगा, बदलाव आएँगे आपके लाइफ में। अभी आप पूछोगे बदलाव किस तरह से आएँगे, बदलाव इस तरह से हो सकता है कि आपके जीवन में, ठीक है, आपने कभी भी इस तरह से हो सकता है कि करियर के ऊपर फोकस नहीं किया होगा या आपका जो ओपिनियन था इस तरह से हो सकता है कि कभी आपने चेंज नहीं किया, ठीक है, आपके लाइफस्टाइल हो सकता है बदल जा रहा है, ठीक है, आप जिस तरह से लोगों के सामने, ठीक है, बातचीत किया करते थे उस तरह से the way of speaking, way of interacting, हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा शाई या इंट्रोवर्टेड हो, बट डेफिनेटली यहाँ पे मुझे लग रहा है कुछ ऑपोजिट यहाँ पे होने वाला है। ऑल राइट, एंड मुझे ये भी लग रहा है कि आ, आपके लाइफ में जो भी कुछ सिचुएशंस थे जो अनक्लियर था, जहाँ पे कन्फ्यूशंस थे, तो ये पर्सन आपके लाइफ में वो रोशनी देने के लिए आ रहा है कि कहाँ कहाँ पे आपको इम्प्रूवमेंट करना है ताकि आपके साथ इनका ज़िंदगी बहुत आसानी सा हो, ठीक है। Inspiration, so of course inspiration card यही बताते हैं कि ये आपके लाइफ में एक, जैसे बोलते हैं ना, मोटिवेटिंग फोर्स, ठीक है, हमेशा आपको प्रोत्साहित करते रहेंगे, maybe your guide, maybe your coach, इस तरह से मे बी गार्जियन एनर्जी मुझे यहाँ पे नज़र में आ रहा है। एंड डेफिनेटली ये आपको इवन आपको मतलब बताएँगे, रिपीटेडली आपको बता सकते हैं कि आप कहाँ कहाँ पे आपका फॉल्ट है। हो सकता है you will trigger each other, ठीक है, ट्रिगर करने से क्या होता है, आपको फॉल्ट अपना फाइंड आउट आप कर पाओगे और आपके लाइफ में आप फ्रीली मूव ऑन कर पाओगे। मतलब आपको लगेगा इस इंसान के आने से आपको एक डेफिनेटली फ्रीडम मिल रहा है, आज़ादी मिल रहा है, कुछ चीज़ से आपको छुटकारा मिल रहा है, कुछ चीज़ जो आपके लाइफ में बिल्कुल सही नहीं था वो जा रहा है। तीसरा चीज़ है कि इन पर्सन के आने की वजह से कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है कि आप पहले अपने लिए इतना ज़्यादा सोचते नहीं थे, लेकिन ये इंसान आने से, ठीक है, क्या होगा, you will feel like you will get inspired, you will get motivated. आपको बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है आप अपने इमोशन से कनेक्ट होंगे, ठीक है। आपने कभी शायद इस पर्सन के अलावा किसी और पर्सन के साथ हो सकता है कि आपके कनेक्शंस हो, लेकिन आप जिस तरह से आप यहाँ पे इस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाओगे, आप सेंटिमेंटल हो जाओगे, ठीक है, आपके साइकिक एबिलिटीज़ भी बढ़ सकते हैं यहाँ पे। आप में भी आपके जो आ, मतलब टेंडेंसीज है it will be more towards the spiritual side ठीक है, आप डेफिनेटली यहाँ पे मुझे लग रहा है उनको एक स्टार की तरह आप देखोगे कि they will always try to influence you in your life ठीक है, बहुत पॉजिटिव एनर्जी और यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक में आया था द लाइफ एनर्जी ये एक sun this is the sun this is your true soulmate friend soulmate जो आपको काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड की तरह आपको हेल्प करे। हमेशा देखो दिस इज़ अ बटरफ्लाई यहाँ पे बटरफ्लाई है बैकग्राउंड में, यहाँ पे फायरफ्लाइज है। फायरफ्लाइज कब चमकते हैं? जुगनू कब चमकता है? रात के समय पे ही ना। तो ये पर्सन रात के समय पे ही मुझे लग रहा है इस तरह से आपके दिल को छू छूने वाले हैं। इस तरह से मुझे लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हो। बहुत ज़्यादा आपने इस, इससे पहले इस तरह का सेंसेशनल फीलिंग आपको किसी पर्सन के साथ नहीं हुआ था। मतलब जैसे बोलते हैं ना you will be soaked in spiritual union with this person आप भीग जाओगे, इतना ज़्यादा प्यार होगा आपका। इमोशंस ही इमोशंस है इस कनेक्शन में, ठीक है? और इसी में ही आपका ग्रोथ है। ऑलराइट तो प्यार में ही आपको यहाँ पे जो प्यार मिल रहा है, शायद वो चैलेंजिंग के तौर पे मिल रहा हो, शायद ये आपको इन्फ्लुएंस करने के तौर पे मिल रहा हो, लेकिन आपका यहाँ पे इम्प्रूवमेंट हो रहा है, यहाँ पे हीलिंग हो रहा है आपका, जो मुझे यहाँ पे साफ साफ नज़र में आ रहा है। जस्ट सेकेंड गाइस अभी हम दूसरा डेक से देख लेते हैं, जो टैरो डेक है, इंसान कौन है। Three of swords, three of pentacles, knight of cups, we have four of cups. Next we have देखो नाइन ऑफ कप्स और ये है nine of wands. So three and nine can be important. March, September, okay, April thirteenth date, okay, and yes twelve काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पे आ रहा है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, नाइन यहाँ पे तीन बार आ रहा है, so double nine triple nine can be important. या आपको इस वीडियो देखने के बाद हो सकता है डबल नाइन ट्रिपल नाइन आपको दिखाई दे। ओके, सो मुझे यहाँ पे दिख रहा है so this is a mirror यहाँ पे एक मिरर है, ठीक है, आईना है। तो ये पर्सन आपको जिस तरह से आईने में हम, शीशे में हम खुद अपने आप को देख लेते हैं तो हो सकता है कि कुछ क्वालिटीज ठीक है, हम दूसरे में जो फॉल्ट फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं, शायद वो हमारे ही अंदर हो। तो ये पर्सन आपको काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा है ट्रिगर करने वाले हैं, आपको वाकिफ़ करवाएँगे कि आप क्या हो, आपके अंदर फॉल्ट क्या है, आपके अंदर डिफेक्ट क्या है, ताकि आप उस चीज़ को हटा लो अपने लाइफ से और आप खुद शाइन करो। This is the you ये जो है ना, ये आप है। नाइन ऑफ़ पेंटिकल्स काफ़ी ज़्यादा आप ग्राउंडेड फील करोगे। यहाँ पे देखो नाइन ऑफ़ कप्स के साथ आ रहा है नाइन ऑफ़ पेंटिकल्स जहाँ पे आपका इमोशनल सेटिस्फेक्शन हो रहा है और ये चीज़ जो है इस पर्सन के वजह से, ये पर्सन आपको एक ग्रोथ दे रहे हैं स्टेबिलिटी दे रहे हैं कमिटमेंट दे रहे हैं, जिसके वजह से आप खड़े हो यहाँ पे। Maybe you become okay role model for some people ठीक है? हो सकता है आप खुद गाइडेंस देना स्टार्ट करो, आप खुद गाइड बन जाओ, आप खुद हेल्प करना स्टार्ट करो। यहाँ पे फाइनेंशियल एबंडेंस भी मुझे लग रहा है इस पर्सन के वजह से होगा। तो ये पर्सन आपको इस तरह से आपके लाइफ आप, आप पूछोगे किस तरह से आपके लाइफ चेंज करने वाले इसी तरह से जहाँ पे आपको खुद पता नहीं था आपके अंदर क्या टैलेंट है। ठीक है आपके अंदर क्या स्टेमिना है आपके अंदर क्या कॉन्फिडेंस लेवल है आप शायद खुद वाकिफ नहीं थे और ये पर्सन आके आपको आइदर चैलेंज कर रहे हैं ट्रिगर कर रहे हैं आपको मोटिवेट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा वे हो सकता है ठीक है और आपको इस पोजीशन पे पहुँचा रहे हैं। तो इनका काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है आपके लाइफ में। ठीक है एज अ पार्टनर ना ये पर्सन भले ही ओके आपको प्रपोजल दे, लेकिन ये पर्सन जो है ना, मुझे लग रहा है ओके यहाँ पे Cancer Pisces Scorpio Taurus Virgo Capricorn okay सारे साइंस यहाँ पे है एरीज लियो सजिटेरियस तो मुझे इस तरह से लग रहा है ये पर्सन बहुत ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड इंसान हो सकते हैं। और कहीं ना कहीं पे मुझे लग रहा है ये काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट पर्सन है। लोगों को अपने बाउंड्रीज तक इतना ज़्यादा आने नहीं देते। और maybe this person is having lot of bodyguards हो सकता है उनके पास काफ़ी ज़्यादा बॉडी गार्ड्स हो maybe this person is a celebrity या हो सकता है ये अपना खुद का सिक्योरिटी इंचार्ज हो, ठीक है? मे बी इनका हो सकता है कि जैसे हो सकता है ना साइबर सिक्योरिटी डिपार्टमेंट्स इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं गाइस और ये हो सकता है कि वेबसाइट रिलेटेड इनका जॉब हो सकता है may be it is possible ठीक है? डिफेंस में हो सकता है जहाँ पे ये लोग रक्षा करते हैं अपने देश का, ठीक है? तो उस तरह से मुझे लग रहा है या ये पर्सन जो है अपने लाइफ में किसी को भी प्रवेश करने से पहले दस बार चेक कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे, जैसे मेरे घर पे यहाँ पे है, दस बार चेकिंग किया जाता है सिक्योरिटीज then फिर मेरे घर में एंटर किया जा सकता है, ठीक है? तो this is the thing this is the guarded energy यहाँ पे गार्ड है यहाँ पे। हो सकता है इस पर्सन ने अपने लाइफ में काफ़ी ज़्यादा सिचुएशंस फेस किया हो जो उनके लिए सुटेबल नहीं है, ठीक है? इसलिए वो बहुत ज़्यादा अवेयर हो चुके हैं।
Knight of cups of course ये पर्सन जो है ना रोमांटिक साइड आप बोल सकते हो काफ़ी ज़्यादा है। कि आपको प्रपोजल देना खुद ब खुद से, ठीक है, आपको डेट में लेके जाना, आपको बहुत ज़्यादा मैजिकल मोमेंट्स आपके साथ शेयर करना, ठीक है। एंड डेफिनेटली ये पर्सन अगर एक बार ठान लिए कि ये करेंगे तो ये करके छोड़ेंगे। इनके लेफ्ट हैंड में टैटूज हो सकते हैं maybe this is very young energy चाहे वो कोई भी एज ग्रुप का हो, लेकिन बहुत ज़्यादा यूथफुल आपके पर्सन होंगे। Extremely dark black hair if you are looking for male ठीक है एक्सट्रीमली डार्क हेयर हो सकता है उनका favourite colour T shirt black हो या लाइट ब्लू जीन्स उन पहनना पसंद करें। Okay for female I can find इनको शॉर्ट्स पहनना बहुत पसंद होगा और इनके हेयर हो सकता है शॉर्ट्स हो या शोल्डर लेंथ तक इनका हेयर हो। ओके, मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा आप अपने लाइफ में जिस तरह से पास्ट ट्रॉमा से आप बाहर निकलोगे जिस तरह से एक सिचुएशन ऐसा आ सकता है आपके लाइफ में या आ चुका है जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा अपने आप में ठीक है इतना ज़्यादा आप पेनफुल मोमेंट से गुजर रहे थे कि जहाँ पे ये इंसान देखिए अपने और आपको आकर्षित किया और आप इनके बारे में सोचते सोचते आपको कोई भी रिश्ता आ रहा है लेकिन आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो। Because you are involve in your own world शायद आ, ये इंसान के वजह से ठीक है आप अपने में ठीक है फोकस करो। और काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा है यहाँ पे डिससेटिस्फाइड है मतलब मतलब आपने ठान ले लिया ये इंसान आएँगे तो आपके लाइफ में आएँगे वरना आपको किसी से कोई भी मतलब कोई भी नाता नहीं रखना है ठीक है। तो ये पर्सन जो भी आने वाले हैं लेकिन स्टेप बाय स्टेप ठीक है। Step by step maybe you meet this person through the work place हो सकता है वर्क प्लेस के थ्रू आप मिलो ठीक है। एंड I do find कि ये पर्सन जब आते हैं आपको कमिटमेंट दे रहे हैं and you are gaining this energy मतलब आप आपका मतलब खुशी का कोई सीमाना नहीं है मतलब लिमिटलेस एनर्जी लिमिटलेस हैप्पीनेस ये आप पर्सन आपको देंगे। सो योर इमोशनल सेटिस्फेक्शन जो है आपको इन्हीं से मिलेगा किसी और से मुझे नहीं लग रहा है। बट वन थिंग जो मुझे यहाँ पे लग रहा है देखो नाइट ऑफ़ पेंटिकल्स के नीचे ही है टेन ऑफ़ पेंटिकल्स तो ये पर्सन लाइफ में प्लानर है बहुत एक्टिव प्लानर है। तो ये पर्सन कोई भी बिना सोच के काम नहीं करते स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे भी थ्री ऑफ़ पेंटिकल्स यहाँ पे भी knight of pentacles so one step completed friendship completed उसके बाद और आपको जानना फिर आपके तरफ़ एक नेक्स्ट स्टेप लेना फिर तीसरा स्टेप लेना मतलब धीरे धीरे लेंगे। But knight of pentacles is a card of commitment towards a happy settled family ठीक है? तो दिस तरह से मुझे यहाँ पे लग रहा है कुछ लोग ऑलरेडी मैरिड हो सकते हैं आपके पर्सन या आप हो सकते हैं एंड आफ्टर डिवोर्स और सेपरेशन और हो सकता है रिकन्सिलिएशन हो रहा है और maybe this person is new in your life but ये पर्सन के वजह से you are reaching this position ठीक है? या ये पोजीशन इनका हो आप इनसे इंस्पायर्ड हो रहे हो और दोनों का एनर्जी सेम होने से आप लोगों का यूनियन हो रहा है ओके अगर हम उनका प्रोफेशन देखें maybe a manager maybe a executive ठीक है maybe working for the finance department हो सकता है आईटी डिपार्टमेंट में हो सकता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर्स में हो सकता है वेबसाइट्स ओके लॉन्च करना इस तरह से हो सकता है। Okay maybe in the security and armed forces intelligence department हो सकता है कुछ लोगों के लिए पेंटर हो सकता है पोएट हो सकता है, ठीक है राइटर हो सकते हैं व्हाट आई कैन फाइंड और ये पर्सन बहुत ज़्यादा इमेजिन कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा विजुअलाइज करते हैं चीज़ को, बहुत ज़्यादा सोचते हैं और वो हकीकत में बदले ये भी कोशिश करते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्टेमिना वाले इंसान मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है बट अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा रोमांटिक भी है, इनका रोमांटिक साइड भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Now let me सी कि आपको एंजल्स क्या सजेशन या क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। What angels wants to give you as a guidance ठीक है? In this connection so universe please help me out so this is one this is two this is three okay not the right time let go and helpful people देखो, यहाँ पे क्या है मैसेज आपके लिए? शायद अगर आप मतलब मुझे लग रहा है यहाँ पे आप वेट कर करके थक चुके हो या आपके लाइफ बहुत ज़्यादा बोरिंग हो गया है किसी के बिना, ठीक है? यहाँ पे सारे सिचुएशंस जो है सिचुएशन को लेट गो करना है आपको। अभी शायद समय नहीं है it's not the right time और मुझे लग रहा है हेल्पफुल पीपल का यहाँ पे इस तरह से मदद मतलब मददगार लोग आपको हमेशा आपके लिए है यूनिवर्स आपके लिए है, सारे एंजल्स सारे जो फेरीज है, सारे जो दुनिया का जो शक्ति है, ठीक है, आप दोनों का यूनियन कराने से कोई भी, ठीक है, रोक नहीं सकता। So you will get many helpful people on the way towards your union ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इनविजिबल फोर्स मतलब जो शायद आप नहीं देख पा रहे हो। अगर आप समय की बोल रहे हो year from now so within a year maybe जिस जिस टाइम से ही आप देख रहे हो, एक साल के अंदर सब कुछ सही हो जाएगा और ये पर्सन आपके लाइफ में आ जाएँगे, आपकी लाइफ कंप्लीटली चेंज होगा। Okay now let me see the initials So this is Q, this is R, this is 8, this is I, this is C, O, R, U, V, W, P, D, L, J, I, S, S and D. D D and S S दो दो बार आ रहा है ओके रिजवान किसी का नाम हो सकता है ओके रोनी किसी का नाम हो सकता है आर आर भी टू टाइम्स है एस एस टू टाइम है आर are to time है डी डी टू टाइम्स है ओके या आपके या आपके पर्सन के इनिशियल्स हो सकते हैं ओके पौंडीचेरी कोई हो सकता है Pondicherry something related okay Ajay हो सकता है किसी का नाम ओके ओके पब्लिक रिलेशंस में कोई हो सकता है पीआर पब्लिक रिलेशंस में कोई हो सकता है। हम्म। आई आई भी टू टाइम्स है। मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा ट्विन सोल्स है यहाँ पे, ठीक है, जो डेफिनेटली आइडेंटिकल है, ठीक है, और definitely you are going to meet each other ठीक है। तो हो सकता है एक स्पिरिचुअल जर्नी से आप लोग जा रहे हो जहाँ पे सिमिलर सिचुएशंस आप दोनों की लाइफ में है, और eight is a number for infinity symbol, हो सकता है इन्फिनिटी सिंबल आप देख रहे हो, या हो सकता है सैटर्न शनि देवता आपके चार्ट में बहुत ज़्यादा डोमिनेंट है, इसलिए लेट हो रहा है। It's a year from now, हो सकता है बहुत ज़्यादा आपको टाइम लग रहा है। With the Knight of Pentacles card and eight, okay, I think so ये कनेक्शन होने में टाइम लगेगा या फुल एंड फाइनल सेटलमेंट होने में थोड़ा सा आपको समय देना है। So this is where I am ending the reading. I hope you like it, and if you like please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching DIVINITY TAROT 6, where truth always exposes darkness. Thank you guys.
Hello guys, so for group number B, so अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है 2 3 6 7 9 10 13 15 19 20 21 24 27 29 and 30, तो रीडिंग आपके लिए है या अगर आपने ये पिक्चर सिलेक्ट किया है। सो लेट्स सी गाइस कौन आपके लाइफ में आने वाले हैं जो ट्रिमेंडसली आपके लाइफ को बदल देंगे एंड आपके लाइफ में आके फुल एंड फाइनल कमिटमेंट देंगे। Okay, so let's see. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में कौन आने वाले हैं for group number B. So first card हमारे पास है fairy spotting. Wow, nice card. Okay, this is the lost and found and हमारे पास है सॉलिट्यूड, ठीक है। ओके, नेक्स्ट इज मॉडरेशन। तो ये पर्सन आपको कोई भी इवेंट में मिल सकता है, ठीक है, कोई भी सेलिब्रेशन हो रहा है या इनका बर्थडे हो रहा है या आपका बर्थडे हो रहा है, मतलब कोई यहाँ पे गेट टुगेदर्स हो रहे हैं, डिनर पार्टीज चल रहे हैं, लंच हो सकता है, ठीक है, स्पेशली डिनर पार्टीज या कैंडल लाइट डिनर्स अब बहुत ज़्यादा हो सकता है इस पर्सन के साथ आपका हो, मतलब you will be dating each other, बहुत ज़्यादा डेटिंग का यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और ये पर्सन हमेशा मॉडरेशन पे चलते हैं, ना किसी को फेवर करते हैं, ना इस तरह से पार्शियलिटी इनके डिक्शनरी में नहीं है। मैं आपको बता सकती हूँ ये कभी भी किसी को भी आ, मतलब ये इंसान इस तरह से है कि अगर इनको लगे तो किसको फेवर करना है तो वो कर देते हैं, बट ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, इनको लगता है कि किसी सबको बराबरी का हक मिलने चाहिए। Okay, so I do find ये पर्सन अपने हेल्थ के बारे में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो मुझे दिखाई दे रहा है काफ़ी ज़्यादा कॉन्शियस है, काफ़ी ज़्यादा। इनको स्ट्रॉबेरीज खाना बहुत हो सकता है बहुत पसंद हो, ठीक है, या इनको गेटअप इस तरह से मुझे लग रहा है क्रिसमस के समय भी हो सकता है कि आप इनको मिलो, और what ever it is. इनको डेकोरेशन करना भी बहुत पसंद होगा, इनको फूल का टियरास पहनना specially if you are looking for female, इनको ग्रीन कलर पसंद हो सकता है बहुत ज़्यादा। नेचर लवर मुझे दिख रहा है, ये एक प्राइवेट पर्सन होंगे और मुझे लग रहा है कुछ ऐस-, ऐसा रिश्ता हो सकता है जहाँ जो आपने शायद इनके साथ कनेक्शन आपका खो चुका था या लॉस हो गया था रिलेशनशिप में, लेकिन आप इनको सिर्फ फिर से रिकवरी आ रहा है रिलेशनशिप में, फिर से वापसी हो रहा है इनका, फिर से एंट्री हो रहा है इनका आपके लाइफ में, या एक न्यू कनेक्शन आपके लाइफ में फिर से दोहराया जा रहा है, ठीक है। फेयरी स्पॉटिंग, ओके, सो मुझे लग रहा है ये पर्सन आने से आपको ये विश्वास ये ज़रूर दिलाएँगे कि विश्वास रखना, शायद आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो या आपको एक बारे में किसी को भी आप बिलीव नहीं करते हो, लेकिन ये पर्सन आपको ऐसा सिखाएँगे कि it's said that seeing is believing but in fact the opposite is true believing is seeing ठीक है? मतलब ये आपको ये सिखाएँगे विश्वास रखो तभी आप उस चीज़ को हकीकत में बदलते हुए देखोगे, वरना नहीं देख पाओगे। अगर आपको विश्वास नहीं है तो वो चीज़ कभी भी नहीं होगा। मतलब ये आपके अंदर वो किसी के ऊपर ट्रस्ट करना सिखाएँगे। हो सकता है आप किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते हो या आप हमेशा कंफ्यूजन एनर्जी में रहते हो, बट ये आपके लाइफ में आके एक स्टेबिलिटी दे रहे हैं। स्टेबिलिटी से बात है यहाँ पे आ रहा है king of cups, Cancer, Pisces, Scorpio हो सकता है आप या आपके person, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius का एनर्जी यहाँ पे है। अब ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लग रहा है ये पर्सन इस तरह से है, they are very much attractive, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल वाइब्स इनके अंदर होगा, बट ये अपना feminine and the masculine energy जो है यहाँ पे फुल्ली बैलेंस्ड है। ये आपको आपके लाइफ में आके पूरी तरह से king of cups is a card of emotions but in a balanced form, जहाँ पे आपको इनके अंदर एक प्रैक्टिकल जगह भी मिलेगा और इमोशनल होते हुए भी आप इनको देखोगे। इनका दो फेस आपको दिखाई देगा। हो सकता है कि अंदर से काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो, फेमिनिन हो, नर्चरिंग हो, लोगों का केयर करना, लोगों को संभालना, लोगों के दर्द में शामिल होना, इस तरह से यूनिक क्वालिटीज आजकल के समय में बहुत सारे लोग नहीं करते, पर आपको इनके अंदर दिखाई देगा। लोगों का ये एक एम्पैथ भी हो सकता है, may be it is possible, पर ये लोगों का एनर्जी पिकअप कर लेते हैं। एंड दूसरी तरह से आप देखोगे ये डिसीजंस अपने लाइफ में प्रैक्टिकली लेते हैं, ठीक है, उस तरह से। ऑल राइट, तो मुझे अभी देखना है विद द टैरो डेक कि ये पर्सन इंसान जो है वो कौन है। ओके, ऑल राइट, सो देख लेते हैं, इसको मैं यहाँ पे रखती हूँ। So first is the tower. Tower है, लॉस्ट एंड फाउंड है। ओके, मैं बताती हूँ। Next is we have the ace of cups. Wow, nice energy. We have the lovers, बहुत positive. Oh wow, this is the moon. I told you ये पर्सन है एम्पैथ हो सकता है, maybe healer, maybe spiritual guide, coach, या इस चीज में काफी ज्यादा विश्वास रखते हो।
Ten of cups, six of pentacles, ये इसी का ही मैं बात बता रही थी। फोर ऑफ वैंड, शादी हो रहा है यहाँ पे। ओके, ऑफ कोर्स देखो the star, this is a star performer. Aquarius हो सकते हैं, Aries, Scorpio, Gemini, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Pisces, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, हर एक साइन यहाँ पे आ चुका है। मैंने आपको बेसिकली यही बताया था with the star and with the moon. ये पर्सन का कुछ साइड ये एक्सपोज करते हैं लोगों को और कुछ साइड इस तरह से होगा कि ये पर्सन हाइड कर जाते हैं। Maybe both of you are opposite to each other. Maybe आप ऐसे इंसान हो कि आप एक्सपोज कर देते हो, जो आप हो स्ट्रेट फॉरवर्डली आप बता देते हो, और ये पर्सन हो सकता है बिल्कुल ऑपोजिट हो, मतलब ये कुछ भी नहीं बताते। वाइस वर्सा एनर्जी भी हो सकता है कि आप, आपका इमोशंस काफी ज्यादा हाई मतलब हिडन रहता है, छुपा हुआ रहता है, आप इतना इजीली फ्रैंकली अपना इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। पर दूसरी तरफ से ये पर्सन जो है ये बहुत ज़्यादा स्पॉटलाइट में है, मतलब जो भी होगा स्क्रीन के ऊपर होगा, ठीक है। ये पर्सन एक परफॉर्मर हो सकता है, मे बी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री और कोई भी इंडस्ट्री जहाँ पे इन्होंने अपने नाम, शोहरत, दौलत काफी ज्यादा कमाया हो। और ये पर्सन एक हीलर का एनर्जी जो मुझे यहाँ पे बार बार दिखाई दे रहा है, this person always heals everyone, जहाँ पे ये लोगों का आइडल है, ठीक है, लोग इनको फॉलो करते हैं, इनके फैन फॉलोइंग हो सकता है, और इनका जो तार है यूनिवर्स से जुड़ा हुआ है, मतलब यूनिवर्स का काफी ज्यादा गाइडेंस इनको मिल जाता है। Okay, so I can find a wonderful energy. यहाँ पे काफी ज्यादा ये पर्सन खुश रहते हैं, खुश रहने की कोशिश करते हैं। I told you with the tower card और यहाँ पे आ रहा था लॉस्ट एंड फाउंड, तो ये रिश्ता हो सकता है पहले टूट चुका था, बिखर चुका था, इसमें कोई भी यहाँ पे मतलब जिंदा दिली यहाँ पे नहीं था, ठीक है। यहाँ पे मतलब बिल्कुल भी आप भरोसा नहीं कर पाए थे रिलेशनशिप में, या इस तरह से एक एंडिंग हुआ जो आपको सच किसी का पता चला, वहां पे आप इस पर्सन से या कोई और से आप बिछड़ गए और वहां पे कुछ बचा ही नहीं था। It was nothing, it was, there was nothing left for you. But ये पर्सन आपके लाइफ में आ रहा है जहां पे मैंने आपको बताया था ये कभी भी किसी को भी फेवर नहीं करते। इनके लिए जो है ना गाइस, इनके लिए सब कुछ बराबर है, मॉडरेशन, ठीक है। ये हमेशा six of pentacles equal give and take में विश्वास रखते हैं, ना इस पार्टी को फेवर करना, ना अगर ये क्लाइंट्स के साथ भी डील कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो ये दोनों पार्टीज को, ठीक है, आमने सामने बिठाते हैं और उनके अंदर बीचों बीच में सुलह करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ऐसा मतलब ऐसा नहीं कि ना कि, आ, गेम्स नहीं खेलना है इनको, ठीक है, मैनिपुलेटिव नहीं है, मैनिपुलेटिव हो सकते हैं बट उतना हद पे मुझे नहीं देख रहा है यहाँ पे।
ये पर्सन बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट करते हैं लोगों से, डील करते हैं लोगों से। आई डू फाइंड ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे तो आप सीखोगे, आपका लाइफ लेसन क्या होगा, आप किसी रिलेशनशिप में ट्रस्ट करना सीखोगे, ये पर्सन आपको कंफर्ट देंगे, एक वार्म रिलेशनशिप। यहाँ पे देखो एक ताजगी, एक फ्रेशनेस आपको हमेशा इस पर्सन से मिलेगा। And there are possibilities of child birth. Okay, यहाँ पे मुझे शादी से पहले ही दिखाई दे रहा है, कुछ लोगों शादी के बाद you will be involve in this person की pregnancy can be there, so be very safe, ठीक है, because I can find a fertile energy over here, ठीक है। दूसरा चीज मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, ये पर्सन कभी भी जिस तरह से आपसे ये प्यार करेंगे, मोहब्बत करेंगे, इसी तरह से ये आपसे भी एक्सपेक्ट करेंगे कि आप भी उनके तरफ डेडिकेटेड रहो, ठीक है। ये इंसान इस तरह से है। और मुझे लग रहा है मे बी आपको लगे ये पर्सन डुअल माइंडेड है, दो दो बार मतलब बात कर, कर लेते हैं, तो हो सकता है ये इनका, हो सकता है मतलब एक्शन का तरीका हो या इनका स्वभाव हो या किसी को भी ये मतलब हो सकता है कि फ्रैंकली सब कुछ बोल दे, लेकिन अगर ज़रूरत पड़े ये कुछ चीज़ को छुपा भी सकते हैं। छुपाने वाला एनर्जी मुझे लग रहा है ये पर्सन हो सकता है कि एक इल्यूशनिस्ट हो, ठीक है, कोई सिक्रेटिव डिपार्टमेंट में जॉब करते हो, इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट में हो सकता है, सेल्स एंड मार्केटिंग हो सकता है, यहाँ पे हॉस्पिटैलिटी सेक्टर हो सकता है, इवेंट मैनेजमेंट में हो सकता है, आपका एक डेस्टिनेशन वेडिंग का चांसेस बन सकता है इन पर्सन के साथ। बहुत ज़्यादा मुझे एक happy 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 atmosphere दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा खुश होते हुए आप नज़र में आ रहे हो। इससे पहले शायद आपने किसी रिलेशनशिप में इतना ज़्यादा खुश नहीं हुए, ठीक है, इतना ज़्यादा आपने इस रिलेशनशिप में जो आपने देखा होगा, एक्सपीरियंस किया होगा, शायद आप किसी और रिलेशनशिप में नहीं किया होगा, दैट इज फॉर गारंटीड। और ये यहाँ पे एक रिकंसिलिएशन, रीयूनियन, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये जो पर्सन आपके लाइफ में आने वाले हैं ये काफ़ी कुछ आपको सिखाएंगे, आपको मतलब लव करना, how to be mad for each other, how to be crazy for each other, एक दूसरे के लिए पागलपंती आप इनमें बहुत ज़्यादा दिखोगे कि इतना हद तक आपको प्यार कर सकते हैं। So that is the energy. काफ़ी ज़्यादा सुंदर होंगे वो अगर फीमेल है। For male also I can find very much attractive and appealing. देख लेते हैं कि ये पर्सन के लिए यूनिवर्स आपको क्या सजेशन दे रहे हैं। Okay, so let me see over it. Opportunity, तो ये पर्सन आपके लाइफ में मतलब जिस तरह से बोलते हैं ना, गोल्डन अपॉर्चुनिटी की तरह आएंगे, ठीक है, जिसके वजह से आप बहुत ज़्यादा तरक्की करोगे। यस, अगर आप किसी के बारे में सोच रहे हो इस वक्त तो हो सकता है ये the answer is yes and wait. तो थोड़ा सा आपको वेट करना है, रिमेन पॉजिटिव, आप नेगेटिव मत हो जाना। तो ये पर्सन यही सिखाएंगे कि किस तरह से नेगेटिव सिचुएशन में भी हम पॉजिटिव रह सकते हैं, क्योंकि ये कभी भी हिम्मत नहीं हारने वाले। So let me see this.
So Q, Y, 7 is important, 6, 7, 4, 10, okay, 1 can be important. Okay, F, P, C, 1, U, J, E, T, O, P, M, या आपके और इस पर्सन के इनिशियल्स हो सकता है। 7 can be important month जो आप मीट करो इस पर्सन से, या हो सकता है, अ, जुलाई इज इम्पोर्टेंट, या हो सकता है डबल सेवन या ट्रिपल सेवन आप देख रहे हो, ये आपका डेट ऑफ बर्थ हो सकता है, whatever it is. Okay, so this is all. So trainer coach हो सकता है ये पर्सन, ठीक है, जो मुझे लग रहा है यहाँ पे। So this is G. Okay, so this is all about today's reading guys. I hope you like it. If you like, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching DIVINITY TAROT 6, where truth always exposes darkness. Thank you guys and love you all.